Hello cadets, Jai Hind to everyone. Once again you are most welcome in your channel Army Boys Gyan Sagar. Finally Indian Army ने सत्तावन NCC special entry के नोटिफिकेशन आउट हो गया। इसके बारे में हम लोग जानेंगे, इससे रिलेटेड जितने भी आपकी क्वेरीज है उसको हम लोग सॉल्व करेंगे। सबसे मेन क्वेरी होता है, क्या मेरे पास NCC c certificate में अगर चार्ली ग्रेड है तो क्या मैं इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता हूं या नहीं, उसके बारे में भी हम लोग पहले समझेंगे। ओके एंड uh, इसमें आपको रिटर्न नहीं देना होता, direct S S B. Okay, बहुत लोग NCC special entry और सी डी एस में कंफ्यूजन रहते हैं, बोलते हैं कि सी डी एस में रिटर्न नहीं देना होगा, direct S एस बी। नहीं, सी डी एस में आपको रिटर्न देना होता है, जबकि जो NCC special entry होता है इसमें आपको direct S एस बी देने को मिलेगा। चलिए इसको हम लोग डिटेल में समझते हैं। ये जो फॉर्म या फिर जो ये नोटिफिकेशन आउट हुआ हुआ इलेवन सेवन से आप उसका ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो, यानी कि ग्यारह जुलाई से, ओके दो हज़ार चौबीस। और लास्ट डेट इसका कब है? नौ अगस्त दो हज़ार चौबीस तक इसका लास्ट डेट है। ओके, अराउंड वन मंथ का टाइम से आप किसी भी दिन इसको अप्लाई कर दीजिएगा। ओके एंड वैकेंसी की बात करें सो बहुत इस बार वैकेंसी बहुत ही अच्छी है। अगले बार यानी कि अभी तक पिछले साल तक इसकी वैकेंसी पचपन रहती थी, ठीक है, टोटल वैकेंसी पचपन रहती थी, बट इस बार की जो वैकेंसी वो टोटल सेवेंटी सिक्स है, यानी कि प्लस ट्वेंटी सीट्स का इंक्रीमेंट हुआ है NCC special entry में। चलिए अब इसको देखते हैं कहाँ कितना बढ़ा। NCC मेन एंट्री की बात करें, मेन के लिए इसमें है सत्तर सीटें, सत्तर सीट, उस सत्तर में से जो सिक्सटी थ्री सीट्स है वो है जनरल के लिए। जनरल यानी कि पूरे ऑल ओवर इंडिया में जितने भी NCC के कैडेट्स हैं जो भी इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे उनके लिए सिक्सटी थ्री है जनरल कैटेगरी, सबको इसमें जनरल है। ओके, और सेवन uh, जो सीट है वो है वर्ड्स ऑफ बैटल कैजुअलिटीज, यानी कि वैसे लोग जिनके पेरेंट्स uh, जो भी इंडियन आर्मी में थे वो मार्टियार्ड हो गए, शहीद हो गए, उनके जो सन है, उनके जो डॉटर है, वो इस उनके जो सन है उनको सात सीट मिलेगा, ठीक है, उनके लिए सेवन सीट है और सिक्सटी थ्री फॉर जनरल। और वहीं NCC वुमेन एंट्री की बात करें, इसमें एक सीट के एक सीट बस बढ़ा है, पहले पाँच होता था अभी छः सीट है टोटल। छः सीट में से पांच जो सीट है वो जनरल के लिए है, जबकि एक जो सीट है वो है वर्ल्ड ऑफ बैटल कैजुअलिटीज, ठीक है। I hope आपको ये वैकेंसी पूरा क्लियर हो गया होगा। इसमें प्लस ट्वेंटी सीट हुआ है, अगले बार इसमें फिफ्टी फाइव सीट होता था, इस बार सेवेंटी सिक्स है, यानी कि twenty one. Okay, I hope आपको ये वैकेंसी क्लियर हो गया। And age limit, age limit की बात करें तो आपका एज उन्नीस साल से पच्चीस साल के बीच में होना चाहिए, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। और डेट दो जनवरी दो हज़ार से पहले नहीं होना चाहिए, दो जनवरी दो हज़ार के बाद, यानी कि वो डेट भी चलेगा, एंड एक जनवरी दो हज़ार छह से पहले, और ये दोनों डेट भी इंक्लूड है। ओके, I hope आपको ये पूरा क्लियर हो गया होगा। और अगर इस फॉर्म को फी बात करें, फॉर्म को भरने का फी, इस फॉर्म को भरने का फीस है जीरो रुपीज़, ठीक है, सबके लिए, S C S T O B C general women के लिए भी जीरो रुपीज़। बस आपको इस फॉर्म को अप्लाई करना है इंडियन आर्मी की वेबसाइट से। ओके, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से भी आप अप्लाई कर सकते हो। ओके, वैकेंसी क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट समझते हैं इसकी क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए इस फॉर्म को भरने के लिए।
सबसे
इंपॉर्टेंट है एजुकेशन क्वालिफिकेशन। ओके, सो जो नॉर्मल जनरल कैंडिडेट होंगे, ओके, उनके लिए क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए, ग्रेजुएशन होना चाहिए। ग्रेजुएशन तो सबके लिए, ग्रेजुएशन विथ फिफ्टी परसेंट, कोई भी स्ट्रीम हो, आप चाहे बी एस सी करो, बी कॉम या बी ए, कोई भी स्ट्रीम से करो, लेकिन फिफ्टी परसेंट होना चाहिए आपका ओवरऑल ग्रेजुएशन में। एंड इसके साथ साथ ईच सेमेस्टर या कि यानी कि ईच ईयर में भी आपका फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, हर एक सेमेस्टर में भी फिफ्टी परसेंट प्लस आपका ग्रेजुएशन में ओवरऑल मार्क्स फिफ्टी परसेंट होना चाहिए इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। I hope ये क्लियर हो गया होगा। Next, okay, N C C C certificate होना चाहिए आपके पास with minimum B grade. Okay, अगर आप NCC special entry का फॉर्म अप्लाई करना चाहते हो तो आपका NCC के सी सर्टिफिकेट में मिनिमम बी ग्रेड होना चाहिए। अगर आपका सी सर्टिफिकेट में चार्ली आया है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते। ओके, आपको आपको ये याद रखना, मिनिमम बी ग्रेड होना चाहिए और ग्रेजुएशन में फिफ्टी परसेंट ओवरऑल एंड हर एक सेमेस्टर में भी फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। ओके, फिर अगर आप वर्ड्स ऑफ बैटल कैजुअलिटी के थ्रू अप्लाई करना चाहते हैं तो भी आपका क्वालिफिकेशन, आपका एजुकेशन में ग्रेजुएशन होना चाहिए फिफ्टी परसेंट कोई भी स्ट्रीम से। एंड जो भी लोग इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं वर्ड्स ऑफ बैटल कैजुअलिटी के थ्रू, उन्हें NCC सी सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। आपके पेरेंट्स इंडियन आर्मी में थे और वे मार्टियार्ड हो गए किसी भी रीजन से, और उनकी जो सन या डॉटर है उनको सी सर्टिफिकेट की कोई ज़रूरत नहीं है, उनको बस ग्रेजुएशन विद फिफ्टी परसेंट चाहिए, तो वे इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। I hope आपको ये पूरा क्लियर हो गया होगा। Education qualification minimum fifty percent होना चाहिए आपका ईच सेमेस्टर प्लस ओवरऑल में, और सी सर्टिफिकेट जो जनरल कैटेगरी में अप्लाई कर रहे हैं। ओके, NCC special entry में जिसका ट्रेनिंग पीरियड है वो है फोर्टी नाइन वीक्स। कहाँ पर ट्रेनिंग होगा आपका? ओ टी ए चेन्नई में। क्लियर है, ऑफिसर ट्रेनिंग एकेडमी चेन्नई में आपको फोर्टी नाइन वीक्स का ट्रेनिंग मिलेगा, यानी कि आपको लगभग वन ईयर्स तक। एंड इसका टेन्योर की बात करें, आपको कितना साल का सर्विस मिलेगा, सो आपको याद रखना जो NCC special entry ये एक शॉर्ट सर्विस कमीशन है, यानी कि आपको दस साल से चौदह साल तक ही जॉब कर सकते हो आप एज ए ऑफिसर, यानी ये एक शॉर्ट सर्विस कमीशन है। ठीक है, आप अगर सी डी एस के थ्रू, AFCAT के थ्रू अगर ऑफिसर बनते तो आपका वो परमानेंट कमीशन होता है, जबकि NCC special entry ये सब शॉर्ट सर्विस कमीशन है। नेक्स्ट अगर सैलरी की बात करें तो आपका छप्पन हज़ार एक सौ, आपको ये जो सैलरी है ये आपको ट्रेनिंग पीरियड में भी मिलेगा पर मंथ। एंड जब आपको ज्वाइनिंग होगा एज अ लेफ्टिनेंट, सबसे पहला रैंक आपको क्या मिलेगा, लेफ्टिनेंट का, फिर उधर कैप्टन, मेजर आपका वो बढ़ते रहेगा। I hope आपको ये पूरा क्लियर हो गया होगा। Still you have any doubts तो आप you can comment. Thanks for watching. जय हिंद टू एवरीवन।